नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं इंडियन एयरफोर्स में निकली एयरमैन की भर्ती के बारे में। तो दोस्तों अगर आप 12वीं क्लास पास हैं और आप इंडिया के किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं तो आपके पास में दोस्तों इंडियन एयरफोर्स को ज्वाइन करने का बहुत बड़ा मौका है। आप इंडियन एयरफोर्स में एज ए एयरमैन शामिल होकर अपनी सेवाएं दे सकते हैं। तो दोस्तों आपके लिए भर्ती कैसे होना है, आपके लिए क्या क्या प्रोसेस करना होगा, भर्ती कब है, कहाँ के लिए है, कहाँ पर होगी, कैसे आपको अप्लाई करना है, आपकी जो भी रिक्वायरमेंट होगी, एजुकेशन क्वालिफिकेशन, उसके बाद में आपका फिजिकल, उसके बाद में आपका मेडिकल, उसके बाद में आपका जो भी मतलब रिक्वायरमेंट होने वाली है इसमें दोस्तों इस भर्ती में हम आपके लिए बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की video. लेकिन video शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पर हमारे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली video की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की video. तो इस समय हम हैं इंडियन एयरफोर्स की रिक्रूटमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहां पर दोस्तों मैं आपके लिए इन भर्ती के बारे में बताने वाला हूं। तो दोस्तों इंडियन एयरफोर्स में बहुत सारी भर्ती निकली हुई है, काफ़ी सारे स्टेट्स के लिए भर्ती निकली हुई है। तो यहाँ पर मैं दोस्तों आपको बता देता हूं कि कौन-कौन से स्टेट के लिए इस समय भर्ती चल रही है। अभी दोस्तों कुछ दिन पहले ही बेंगलोर और उड़ीसा और बाड़मेर मतलब राजस्थान के लिए भर्ती हो चुकी है तीन स्टेट्स के लिए, और अभी तीन स्टेट के लिए भर्ती फिर से निकली है। तो कौन-कौन से स्टेट्स हैं वो पूरी जानकारी हम आपको इस video में देने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप देखेंगे ये जो भर्ती है सबसे ऊपर recruitment rally for unmarried male Indian oblique Nepal citizen from the state of Bihar. तो ये दोस्तों बिहार के लिए भर्ती है। उसके बाद में दोस्तों इसका जो लोकेशन है वो 10 airman selection centre air force station Bihar Patna में है। उसके बाद में आपकी जो इस भर्ती में शामिल होने के लिए दोस्तों डेट ऑफ बर्थ है वो आपकी 17 जनवरी 2000 से 30 दिसंबर 2003 के बीच में होना आवश्यक है। ठीक है, ये दोस्तों ग्रुप एक्स की ट्रेड के लिए भर्ती है। यहाँ पर जो आपको मोड ऑफ एग्जामिनेशन होगा वो ऑफलाइन होगा और एग्जामिनेशन डेट है जो वो 9 अक्टूबर 2020 से 20 अक्टूबर 2020 के बीच में है। ठीक है, इसका मैं आपको ऑफिशियल नोटिस भी डाउनलोड करके दिखाऊंगा, आपको बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए ऑफिशियल नोटिस का लिंक दिया गया है, मैं आपको तीनों के तीनों ऑफिशियल नोटिस डाउनलोड करके दिखाऊंगा। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने के दोस्तों जो इनकी तारीख है वो 27 सितंबर 2020 से 28 सितंबर 2020 केवल 2 दिन है, और 27 सितंबर सुबह 11 बजे से 28 सितंबर सुबह सॉरी शाम को 5 बजे तक आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आती है दोस्तों, उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूं कि ये जो तीनों भर्ती के बारे में मैं आपके लिए बताने वाला हूं, पंजाब, राजस्थान और बिहार, इनके दोस्तों सेपरेट video मैंने आपको Official Notification के साथ में ऑलरेडी मैं video बना के पब्लिश कर चुका हूं। तो अगर आपके लिए इन भर्ती के बारे में डिटेल में जानकारी चाहिए तो आप उन वीडियोस को भी जरूर देखें, ठीक है। नेक्स्ट भर्ती है दोस्तों हरियाणा स्टेट के लिए। ये जो भर्ती होनी है वो one airman selection centre Ambala cantonment में होनी है हरियाणा में। डेट ऑफ बर्थ सेम है दोस्तों 17 जनवरी 2020 से 30 दिसंबर 2003 तक, और सेम दोस्तों ग्रुप एक्स के लिए भर्ती है। मोड ऑफ एग्जामिनेशन ऑफलाइन है। आपके जो एग्जाम का डेट है दोस्तों वो 9 अक्टूबर 2020 से 20 अक्टूबर 2020 के बीच में होना है। प्री रजिस्ट्रेशन भी दोस्तों सेम है, 27 तारीख सुबह 11 बजे से 28 तारीख शाम 5 बजे तक आप इसके लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और 9 अक्टूबर से 20 अक्टूबर तक आपकी जो है वो भर्ती प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगी। नोटिस मैं आपको इसका भी दिखाऊंगा, लेकिन इसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं ये भर्ती जो है वो राजस्थान के युवाओं के लिए है। तो ये जो भर्ती होनी है दोस्तों वो केंद्रीय विद्यालय 2 एयरमैन सिलेक्शन सेंटर जोधपुर में होनी है दोस्तों, और डेट ऑफ बर्थ इसकी भी सेम है आपकी 17 जनवरी 2000 से 30 दिसंबर 2003 के बीच में। ग्रुप एक्स की भर्ती है दोस्तों, ये ऑफलाइन मोड ऑफ एग्जामिनेशन होगा। आपकी डेट ऑफ एग्जामिनेशन है दोस्तों आपके जैसे कि फिजिकल, रिटन टेस्ट और एप्टीबिलिटी टेस्ट 1 एंड 2, ये दोनों ही टेस्ट, ये चारों ही टेस्ट दोस्तों आपके जो भी टेस्ट हैं ये वो 9 अक्टूबर 2020 से 19 अक्टूबर 2020 के बीच में आपसे लिए जाएंगे। प्री रजिस्ट्रेशन करने की दोस्तों जो डेट है वो बिल्कुल सेम है, 27 तारीख सुबह 11 बजे से 28 तारीख शाम 5 बजे तक, ठीक है। तो ये हैं दोस्तों तीन स्टेट्स जिनमें अभी एयरफोर्स की भर्ती निकली, निकलने वाली है, सॉरी निकल चुकी है, और इनके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं वो कल से, आज 26 तारीख है और 27 तारीख से कल 11 बजे से आप इनके लिए अपलोड मतलब अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों इस video को देखने के बाद में आपको ज़्यादा से ज़्यादा इस video को शेयर करना है, जिससे ये video की जो नोटिफिकेशन है दोस्तों वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास में पहुंच सके और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो हैं वो अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करके इंडियन एयरफोर्स में शामिल होने का मौका पा सकें, ठीक है। तो अभी दोस्तों मैं आपके लिए इनका एक एक करके सभी का Official Notification डाउनलोड करके दिखा देता हूं। तो सबसे पहले मैं डाउनलोड करता हूं जो हरियाणा में भर्ती है उसका। यहाँ पर क्लिक करेंगे, मैं आपके सामने दोस्तों करता हूँ, कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है कि मैं आपको मतलब फेक बताऊँ। हमारे चैनल पर आपको बस यही प्लस पॉइंट मिलेगा कि हम जो भी करते हैं दोस्तों आपके सामने करते हैं, बिल्कुल लाइव दिखाते हैं आपके लिए प्रूफ के साथ में, Official Notification के साथ में हम आपको भर्ती की जानकारी देते हैं, ठीक है। तो यह है दोस्तों भारतीय वायुसेना की भर्ती जो कि निकली हुई है, यहाँ पर आप देख सकते हैं।
ये जो भर्ती है दोस्तों वो हरियाणा स्टेट के लिए है और 125 कैंडिडेट्स पर डे बुलाए जाएंगे। उसके बाद में इसके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की तारीख है दोस्तों 27 सितंबर 2020 से 28 सितंबर 2020 के बीच में है। और आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कैसे करना है दोस्तों वो यहाँ पर दिया हुआ है, W W W dot airman selection dot C D A C dot in पर जाकर आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। नेक्स्ट को भी मैं आपको डाउनलोड करके दिखा देता हूं दोस्तों। यहाँ से ये देखिए सेम बिल्कुल वही नोटिस आ चुका है, बस यहाँ पर स्टेट चेंज है, ठीक है। All the districts of Rajasthan, state of Rajasthan, ठीक है। रजिस्ट्रेशन करने की जो डेट है दोस्तों बिल्कुल सेम दी गई है, 27 सितंबर 2020 से 28 सितंबर 2020, मतलब दो दिन। नेक्स्ट को भी मैं आपको डाउनलोड करके दिखा देता हूं, जो कि दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे सबसे पहले बिहार के युवाओं के लिए है, तो फर्स्ट में ही है ये, इसको हम डाउनलोड करेंगे अभी और आपके लिए आपको ये भी दिखाएंगे। भर्ती दोस्तों 9 अक्टूबर 2020 से 20 अक्टूबर 2020 के बीच में है। उसके बाद में आपका जो सबको सेम है यहाँ पर प्री रजिस्ट्रेशन आप 27 सितंबर 2020 से 28 सितंबर 2020 के बीच में कर सकते हैं। और आपकी जो ये जो भर्ती है दोस्तों वो पूरे बिहार के लिए है, तो आप बिहार में कहीं के भी रहने वाले हैं आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। तो ये है दोस्तों वो तीनों Official Notification जो कि मैंने आपको दिखा दिया। तो अभी तो आपको विश्वास हो गया होगा कि ये सच्ची में भर्ती निकली हुई है दोस्तों। तो आपके पास में अगर आप 12th पास हैं और आप पंजाब, हरियाणा या फिर आप सॉरी राजस्थान, हरियाणा और बिहार के रहने वाले हैं तो आप इन भर्ती में शामिल हो सकते हैं। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की तारीख दोस्तों ज़्यादा नहीं है, केवल 2 दिन ही है। तो जैसे ही आपको ये video मिले आप जाकर 27 तारीख से आप अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर दें, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आपका जो 9 अक्टूबर से 20 अक्टूबर के बीच में आपके टेस्ट हो जाएंगे और जल्दी ही आपके लिए अगर आप इनमें क्वालिफाई कर जाते हैं तो आपको ज्वाइनिंग लेटर दे दिया जाएगा और आपको ट्रेनिंग के लिए भी भेज दिया जाएगा। तो आज की video में दोस्तों बस इतना ही है। मैं बस एक बार ये और कहना चाहूँगा कि ये जो तीनों भर्ती हैं जिनके बारे में मैं आपको, मैंने आपको बताया, इनकी जो डिटेल्स है फुल डिटेल्स में मैं एक एक सिंगल सिंगल video बनाकर अपलोड कर चुका हूं। तो आप हमारे चैनल पर विजिट कीजिए, आपको एयरफोर्स की 3 वैकेंसीज की वीडियोस, 3 वीडियोस मिलेंगी जिसमें हमने पंजाब, हरियाणा, सॉरी हरियाणा, राजस्थान और बिहार का एक एक टॉपिक को कवर किया है। तो चलिए दोस्तों आज की video में बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे एक नई video के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।